कोरोना संक्रमण के बढ़ते आंकड़ों के चलते यवतमाल जिलाधिकारी द्वारा जारी आदेश के बाद जिले भर में सोमवार से शनिवार तक रोजाना शाम पाँच बजे से सुबह नौ बजे तक कर्फ्यू लागू कर दिया गया है। ऐसे में आज पहले दिन शाम होते ही दुकानों के बंद होने के साथ ही ग्राहक, राहगीर और वाहन चालकों की घरों की ओर लौटने की मानो होड़ सी लगी नजर आई। कोरोना संक्रमण काल में लॉकडाउन की बीते दिनों की कड़वी यादें भूलकर अधिकतर लोग अपनी रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़कर दो पैसे कमाने की जुगत में जुटे ही थे कि कोरोना 2.0 ने दस्तक देकर मानो दोबारा उनके जख्मों को हरा कर दिया है। यही वजह है कि कथित रूप से कोरोना संक्रमण के फैलाव की स्थिति नए सिरे और नए रूप में सामने आने से इस स्थिति से तालमेल बिठाने में आम लोगों को कठिनाई आ रही है, क्योंकि दोबारा शुरू हुआ लॉकडाउन उन्हें मानो नाक से नत भारी जैसा महसूस हो रहा है। हाल ही में यवतमाल जिलाधिकारी के आदेश के बाद जिले भर में सोमवार से शनिवार रोजाना पाँच बजे से सुबह नौ बजे तक कर्फ्यू लागू हो चुका है। ऐसे में दिग्रस शहर में सोमवार शाम को मार्केट की दुकानें फटाफट बंद होने और राहगीर तथा वाहन चालकों की घरों की ओर लौटने की जल्दबाजी हर तरफ नजर आ रही थी। ऐसे में दिग्रस पुलिस रास्ते से पब्लिक को हटाने और दुकानें बंद कर जिलाधिकारी के आदेश को जमीनी स्तर पर साकार करती दिखाई दी। बहरहाल इस बीच सोमवार को ही दिग्रस शहर में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के आते ही एक कोरोना पॉजिटिव शख्स की मौत की पुष्टि हुई है। मृतक शंकर टॉकीज परिसर निवासी है, जो आरटी कलेक्शन का काम करता था। कोविड केंद्र के सूत्रों ने बताया है कि संबंधित शख्स की बीते दिनों रैपिड एंटीजन और आरटीपीसीआर टेस्ट नेगेटिव आई थी, लेकिन तबीयत में कोई सुधार नहीं हुआ था। ऐसे में सांस लेने में दिक्कत आने से सोमवार को जब उसे तत्काल शहर के एक निजी अस्पताल में ले जाया गया, जहां उपचार के दौरान उनकी मौत हो गई। लेकिन सूत्रों ने बताया कि मौत से पहले की गई टेस्ट में उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है। बहरहाल इस घटना से न सिर्फ शंकर टॉकीज नगर परिसर में बल्कि शहर भर में शोक व्याप्त है। गौरतलब है कि शहर में फिलहाल नौ इलाके कंटेनमेंट जोन में तब्दील हो चुके हैं। ऐसे में कोरोना संक्रमण के फैलाव की तेज गति को देखते हुए हमें सावधानी बरतनी बेहद जरूरी है। INBCN NEWS के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।